हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। भगवान आप सबको खुश रखे और ढेर सारी खुशियाँ दे। वीडियो दोस्तों लास्ट तक देखिए। आज हम बनाने जा रहे हैं कच्चे केले की बर्फ़ी। तो आठ नौ kacche kele हमने लिए हैं, उनको धुल के छील लिया और फिर फिर से धुल लिया था। तो इधर हमने उबाल लिए हैं। आप चाहें तो पहले उबाल सकते हैं, बाद में छील लें। तो इधर हम आज बनाने जा रहे हैं कच्चे केले की बर्फ़ी। बहुत अच्छे से हमारे केले उबल चुके हैं और इन्हें मैश कर रहे हैं तो थोड़े गर्म है, इसीलिए चम्मच से कर रहे हैं। तो आप चाहें तो मेसर से कर सकते हैं। सारे केले हमने मैश कर लिए हैं और इधर हमने कढ़ाई में देसी घी डाल दिया है और जो मैश किए हुए केले हैं उनको डाल देंगे। पाँच मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। तो केले हमारे जो पाँच मिनट हमने भून लिए मैश किए हुए केले, अब इनमें हम डालेंगे चीनी। तो चीनी दोस्तों एक कटोरी से थोड़ी कम है तो हम चीनी डाल रहे हैं। उसके बाद थोड़ी ताज़ी फ्रेश मलाई है दूध वाली, वो डाल देंगे। ये मलाई है, दूध की मलाई है दोस्तों, ये डाल देंगे। इससे मतलब बर्फ़ी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो दूध और चीनी को अच्छे से मैश करेंगे और इसे 10 मिनट तक स्लो आंच पर पकाएंगे। और इसे मसल मसल के मैश कर रहे थे क्योंकि इसी इसमें थोड़ी बहुत गुलतियाँ थी, वो भी हमने सोचा ठीक हो जाएंगी। तो सार मतलब जो हलवा हमारा है एकदम परफेक्ट हो रहा है। तो एकदम ये गाढ़ा होता जाएगा, एकदम टाइट डो बन जाएगा। तो समझो मेरा हलवा तैयार हो चुका है। देखिए दोस्तों, तो हलवा हो चुका है तैयार। अब इसे हम किसी में जमाएंगे। तो देखिए दोस्तों एकदम ए, बन गया है हलवा जमाने के लिए। उधर हमारी बेटी खेल रही है तो उसकी आवाज़ आ रही होगी आप लोगों को। तो इधर हमने ढक्कन में देसी घी लगा लिया और इसे जमाएंगे। आप चाहें तो इसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं, लेकिन हम फास्ट के लिए बना रहे थे, व्रत के लिए, तो हमने फूड कलर नहीं डाला। तो देखिए दोस्तों सारे इसी तरह हमने सारा हलवा डाल दिया और इसे चम्मच से बराबर कर रहे हैं। तो दोस्तों इसे एक घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो एक घंटा हो चुका है दोस्तों। तो एकदम मावा हमारा, सॉरी दोस्तों, ये हलवा हमारा एकदम तैयार हो चुका है और बिल्कुल मावे की तरह लग रहा है। देखिए दोस्तों देखने में भी, और जब हम काट रहे तो एकदम मावे की तरह लग रहा था। खाने में बर्फ़ी बहुत टेस्टी बनी थी ये। तो आप लोग एक बार इस तरह की बर्फ़ी बनाकर ज़रूर देखिएगा।
तो इसे हमने बर्फ़ी के आकार में दोस्तों काट लिया है। बर्फ़ी हमारी बनके हो गई है तैयार। इसे बादाम और किशमिश से सजा दिया है। अगर आप लोगों को हमारी कच्चे केले की बर्फ़ी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।